आज मैं बना रही हूं गोवी का फ्राठा सर्द्यू स्पेसल प्राठा और सर्द्यू की जान है तो चलिए शुरू करते हैं प्राठा बनाने की तरफ तो सबसे पहले हम फूल गोवी लेंगे फूल गोवी को हम काटकर साफ करके अच्छे से धूपर ले ली है मैंने यहापे इसके बाद हम इसे कटर लेंगे और गोवी को घिस देंगे तो मैं इसको मीडियम वाले साइड से घिस रही हूं तो इस प्रकार से गोवी अच्छे से बारी बारी घिस जाती है तो इसी प्रकार से हम सारी गोवी को मैंने घिस दिया है अब घिसी हुई गोवी में एक चमच नमक मिला कर अच्छे से गोवी में मिला देंगे वह दस मिनट के लिए इसको नमक मिला कर छोड़ देते हैं अब दस मिनट हो चुके हैं अब गोवी में को थोड़ा सर लेंगे हाथ में दोनों हाथों की मदद से इस प्रकार से दबा कर इस गोवी को हम जो में एक्स्ट्रा पा पानी हो उसको अलग निक्ल देंगे जह सारे गोवी का पाँनी का निकल जाएगा तो इसमें हम स्वाधूद्ध रॉर्द literary casual फीच चक मज़ धन्याप चबर इक चमच एक चाहिए खांच रामक हाइटी पाऊडर नमक जरानाइट्य मीज़ कर दे काटेक दालर एक छोटी सी लोई लेंगे इस प्रकार से हम लोई को गोल गोल बना देंगे और गोल लोई पर थोड़ा सम सूच आटा लगा देंगे और हाथों की मदद से लोई से पहारती साय से मराबर हाथों से थोड़ा थोड़ा करके फैलाती जाएंगे इस प्रकार से और फिर इसमें तयार मसाले को हम भर देते हैं और मसाले को दबा दबा कर रोटी के अंदर भर देंगे और रोटी को चारों तरब से बंद करते जाएंगे ताकि जो मसाला है बाहर न निकले इस वरकार से लोई तया कर देंगे कि पिर आटे की लोई पर सुखा आटा लगा कर हाथ की मदद से थोड़ा थी से दो बादबा कर रं jsुम इसे प्र सरा भयवह देंगे यह फेल.. पिर बेलन की winding से हम लोई को बेल देंगे इस प्रकार ako पूरा फ्रोकार के पिर दिक ऑख्रत। से द्रक्रणाओ नीची की साइट से अच्छे से कुछ इस्तोर से पक्षपKच हो जाए हो तो प्राठो को हम दूसरी साइट प्लट देंगे और उन चार्प देंगे घि लगा देंगे जब उपर साइट से घी अच्छे से लग जाएगा तो प्राठी को हम दूसरी साइट से प्लट देंगे और दूसरी साइट भी प्राठी पर घी लगा देंगे अब पराठी को दोनों साइड से उलटते पुलटते हुए दबा दबा कर अच्छे से हम इसको सेख लेते हैं तो इस प्रकास से गोवी का पराठा बनकर त्यार हो जाता है तो ये देखिए गोवी का मिज़िदार पराठा बनकर त्यार हो गया है इसी प्रकार से आप गोवी का पराथा बना कर त्यार कर सकते हैं तो चलिए सुपर तेस्टी सुपर गोवी की पराथे को हम शर्व करते हैं ये पराथे खाने में को मैं सौस के साथ सर्व कर रहे हूं आप चटनी सौस अचार किसी के साथ भी जिसके साथ आपको उसको खाना प तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो के साथ तो देखते रहना सौन अपस्क्राइब व्लॉग